नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अगर आप अपने axis bank के debit card से online transaction नहीं कर पा रहे हैं तो आप कैसे कर पाएंगे, उसको कैसे मैनेज आपको करना है वो हम इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले आपको axis bank का मोबाइल बैंकिंग ऐप लॉगिन कर लेना है। उसके बाद जैसे आप लॉगिन करेंगे कुछ होम पेज इस तरीके का दिखेगा आपको। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको क्विक लिंक्स दिखेंगे और यहाँ पे व्यू ऑल का ऑप्शन दिखेगा। आपको व्यू ऑल के ऑप्शन में क्लिक करना है। व्यू ऑल के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे debit card का एक आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे दिख रहा होगा, इसमें आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका debit card शो होने लग जाएगा। यहाँ पे set, reset pin, block, replace card, manage card. Manage card में आप क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू दिख रहा है, कंटिन्यू में आपको क्लिक करना है। और आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे e commerce limit, online limit हमारी यहाँ पे ज़ीरो है, हमने बंद की हुई है, तो यहाँ पे आपको इसको ऑन कर देना है और नीचे कंफर्म लिखा है उसमें क्लिक कर लेना है। जैसे आप और भी लिमिट जैसे कैशलेस, कॉन्टैक्टलेस लिमिट हमने यहाँ पे बंद की थी, ऑन कर सकते हैं आप। और ई कॉमर्स लिमिट आपकी एक लाख पच्चीस हज़ार है, इसको आप घटाना चाहते हैं तो वो भी आप घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म में क्लिक कर लेना है। कंफर्म में क्लिक करने के बाद ये आपकी डिटेल्स दिख रही हैं। यहाँ पे एटीएम विड्रॉल लिमिट कितनी है, कॉन्टैक्टलेस लिमिट कितनी है और यहाँ पे आपको कंफर्म में क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बैंक का मोबाइल बैंकिंग पिन डालना है, एम पिन डालना है। एम पिन डालने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं your request has been proceed successfully. तो इस तरीके से आप अपनी लिमिट चेंज कर सकते हैं। अगर आप online transaction नहीं कर पा रहे हैं तो आप इस तरीके से अपने कार्ड को मैनेज कर सकते हैं axis bank के मोबाइल बैंकिंग ऐप से। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगली ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। धन्यवाद।